नियुक्ति पर लगी है रोक, राज्यपाल के आदेश के बाद जो है रोक लगी है। तो स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सीधा चलेंगे हम खबरों की तरफ। 21 सितंबर को एक आदेश आया था जिसमें लिखा था कि सेवा में विशेष सचिव एवं अपर विधि परामर्शी उत्तर प्रदेश शासन, जिसमें आपने देखा था कि माननीय उच्चतम न्यायालय में नई दिल्ली में उत्तर प्रदेश राज्य की ओर से वादों की पैरवी हेतु जो है कुछ नए अधिकारियों की नियुक्ति यानी कि नए अधिवक्ताओं की नियुक्ति हुई थी। उसमें जो है कुछ नाम थे जो आपने देखा था हाईलाइटेड मामले में। उसमें माननीय Shri S U U Lalit साहब, पुत्र श्री यू यू ललित साहब, उनके भी नियुक्ति के लिए आदेश हुआ था, लेकिन उन आदेशों को जो है फिर से रोक दिया गया है, उसको हम आपको दिखा। अब यह आदेश जो अभी आया है, यह आदेश आया है 26 सितंबर को। इस आदेश में आप देखेंगे इसमें रोक दिया गया है। श्री यशार्थ कांत को कनिष्ठ पैनल अधिवक्ता के रूप में आबद्ध किए जाने की स्वीकृति प्रदान की गई थी। उक्त शासनादेशों के क्रियान्वयन को अग्रिम आदेश तक स्थगित रखे जाने की श्री राज्यपाल महोदय स्वीकृति प्रदान करते हैं, इसलिए इस पर कार्रवाई करी जाए और मामले को फिर से जो है रोक दिया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे Shri Shri S U V Lalit साहब को वरिष्ठ पैनल अधिवक्ता के रूप में किया जा रहा था, लेकिन अभी इस आदेश को फिर से रोक दिया गया है राज्यपाल जी के आदेश पे। अब देखना यह है कि इस पे अग्रिम आदेश कार्रवाई करने के लिए कब आता है। तो ये एक बड़ी अपडेट है जो आप सभी को देनी थी, तो हमने आप तक पहुंचाई। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।